Hello everyone, Raman's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ प्रोटीन से भरपूर काले चने के पराठे की रेसिपी। इससे पहले हम आगे बढ़े, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए, एक बाउल काले चने लिए हैं, इसे मैंने रात में भिगो लिया था, कम से कम दो घंटे पहले भिगोएँ। देखिए, इसे मिक्सर ग्राइंडर में डाल दिया है। साथ ही इसमें पाँच से छः हरी मिर्ची डाल रही हूँ और फ्रेश धनिया पत्ता। थोड़ा सा पानी डालकर इसे ग्राइंड कर लेंगे, स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए, आप देख सकते हैं स्मूथ पेस्ट तैयार हो गया है। एक बड़ा बोल ले ले रही हूँ, इसमें दो कप आटा ले रही हूँ। दो कप आटा डालने के बाद ये जो पेस्ट हमने रेडी किया था ये भी इसमें डाल दूँगी। ये पेस्ट डालने के बाद मैं इसमें एक चम्मच नमक नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, एक चम्मच लाल मिर्ची। साथ ही मैं दूध से आटा गूँध रही हूँ, दूध से आटा बहुत ही सॉफ्ट गुनाता है। देखिए, आप चाहें तो पानी से भी गूँध सकते हैं। ये डो जो है हम रेडी कर लेते हैं। आप देख सकते हैं डो थोड़ा सा ज़्यादा सॉफ्ट दिख रहा है, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा व्हीट फ्लावर और ऐड करा है। देखिए, आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट डो हो गया है। इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दूँगी। 10 से 15 मिनट बाद इसे इस तरीके से एक बार और मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसका मीडियम साइज़ एक बॉल ले लेते हैं। देखिए, डो को रख देते हैं। साथ ही ये मैंने डो ले लिया है, इसका मीडियम साइज़ बॉल बना लूँगी इस तरीके से रोल करके। रोल करने के बाद इसमें जो ड्राई व्हीट फ्लावर है वो डस्ट कर लेते हैं। अब हम ये जो हमारा पराठा है इसे बेल लेते हैं। आप जो शेप पसंद करते हैं उस शेप का पराठा बना सकते हैं। देखिए, मैं आपको स्क्वायर शेप का बता रही हूँ। इस तरीके से इसको दोनों साइड से फोल्ड करें। इस तरीके से सारे साइड से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इसमें जो ड्राई व्हीट फ्लावर है एक बार और इसमें अप्लाई कर देते हैं। उसके बाद जो हमारा पराठा है इसे अच्छे से बेल लें। किस तरीके से आप आराम से बेल लें, प्रॉपर शेप दे लें। स्क्वायर शेप नहीं बनाना चाहते हैं तो आप सर्कल शेप में भी बना सकते हैं, राउंड शेप में बना सकते हैं। मैं आपको वो भी दिखा देती हूँ। देखिए, पराठा रेडी है। थोड़ा सा डो और ले लिया है मैंने मीडियम साइज़ का, इसमें भी व्हीट फ्लावर अप्लाई कर दिया है। इसे भी हम बेल लेते हैं, प्रॉपर राउंड शेप दे देंगे। इसी तरीके से हम सारे पराठे तैयार कर लेंगे। देखिए, अभी रेडी है। अब हम इसे सेक लेते हैं। तवा मैंने पहले ही गर्म कर लिया है, इसमें घी डाल दिया है थोड़ा सा और ये जो पराठा है ये भी रख दिया है। दो मिनट बाद इस तरीके से इसको पलटा लें, फिर इसमें घी लगा देंगे और इसे दोनों साइड तक आपको तब तक सेकना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है। देखिए, इस तरीके से साइड भी मैं घी लगा देती हूँ।
और इसे टर्न कर लेते हैं। अगर आप घी में नहीं बनाना चाहते हैं तो आप तेल में भी बना सकते हैं। काले चने में वैसे ही बहुत प्रोटीन होता है। जब भी आपका पराठा खाने का मन हो, साथ ही आप प्रोटीन भी लेना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।